एक फेक मैसेज और पूरा बैंक अकाउंट खाली, कैसे संभव हो सकता है दोस्तों? आजकल एक नए तरीके का, इसी तरीके का फ्रॉड चल रहा है जिसके द्वारा एक आपको फेक मैसेज, एक डम्मी मैसेज प्राप्त हो सकता है जिसमें कुछ पैसे आपके अकाउंट में आए हुए बताया जाएगा। अब वो मैसेज आपको phone pay पे प्राप्त हो सकता है, आपको टेक्स्ट मैसेज पे आ सकता है, आपको व्हाट्सएप पे आ सकता है, कहीं पर भी आपको ऐसा मैसेज दिखाया जा सकता है जिसमें कुछ ट्रांजैक्शन मतलब कुछ पैसे आपके अकाउंट में आए हुए बताया जाएगा। जैसे 2000, 5000, 20000, 50000 जो भी हो, आपको उस मैसेज में बाकायदा दिखाया जाएगा कि आपके अकाउंट में इतने पैसे प्राप्त हो चुके हैं। अब वो पैसे आपके अकाउंट में आए हैं या नहीं आए हैं ये बात की बात है, लेकिन जैसे ही वो मैसेज आपके सामने आया है, आपने पढ़ लिया और आपने तुरंत ये सोच लिया कि हमारे अकाउंट में पैसे तो आ चुके हैं। अब जैसे ही मैसेज आता है, कुछ ही सेकंड्स के बाद में आपको एक कॉल भी आ जाएगा और कॉल आएगा, आपको कहा जाएगा कि सर मैं ये बात कर रहा हूं, आपके अकाउंट में गलती से मेरे पैसे चले गए हैं, मैं एक हॉस्पिटल में इस परिस्थिति में फंसा हुआ हूं, हॉस्पिटल में मेरा कोई एडमिट है, मैं दुकान पे दवाइयों के मेडिकल स्टोर पे पेमेंट कर रहा था या मैं हॉस्पिटल के डॉक्टर्स को जो भी है वहां पे काउंटर पे पेमेंट कर रहा था और गलती से आपके नंबर लग चुके हैं, आपके अकाउंट में पैसे आ चुके हैं। अब मैं इतना परेशान हूं दोस्तों, अब आपको कहा जाएगा कि मैं इतना परेशान हूं, मेरे को तुरंत वापस पैसे चाहिए, हॉस्पिटल में बहुत ही इमरजेंसी है। अब आप ये चेक नहीं करोगे कि यार वो मैसेज जो आया था वो सही है या गलत है, आप उसकी बातों में बहक जाओगे। बहुत सारे लोगों के साथ ये हुआ है, इसीलिए मैं आपको सबको अवेयर कर रहा हूं। बहुत सारे लोगों के साथ हुआ है, रोज मैसेज आते हैं कि सर ऐसा मैसेज आया था, हॉस्पिटल का नाम लेके मेरे पास एक मैसेज भेजा और पैसे कट गए। अब आप उसकी बातों में पूरी तरीके से फंस चुके हैं, आपने अकाउंट चेक नहीं किया कि मेरे अकाउंट में पैसे आए हैं या जो मैसेज आया वो फेक है। उसकी बातों में आ गए और उसको कहा कि ठीक है भाई आपका जो भी पेमेंट आया है बता दीजिए, मैं आपको रिफंड कर देता हूं। अब वो आपको अकाउंट नंबर बता दिया जाएगा या आपको स्कैनर भेज दिया जाएगा, जो भी आपका उसका phone pay होगा, google pay होगा, सारा सिस्टम वो बता देगा और आप पैसे उसको वापस सेंड कर दोगे। बाद में पता चलेगा कि यार जो पैसा हमने भेजा है हमारे को तो रिसीव ही नहीं हुआ, जो मैसेज आया था वो तो डम्मी मैसेज था, एकदम डिटो मतलब सेम मैसेज बनाया गया, सेम मैसेज जैसा हमारा बैंक के द्वारा मैसेज आता है सेम वही मैसेज बनाया गया और हमारे को प्राप्त हुआ। बाद में हमें पता चला कि यार ये तो हमारे साथ बहुत बड़ा फ्रॉड हो चुका है।
अब जो स्कैमर था उसके पास तो पैसे आ चुके हैं, उसने तो आपको डम्मी मैसेज भेजा था, ओरिजिनल मैसेज ही नहीं था, पैसे आपके खाते में रिसीव नहीं हुए थे, आपने चेक नहीं किया, बिना चेक किए उसको आपने पैसे भेज दिए। अब आप इधर उधर भागोगे, कंप्लेन करोगे, उसके नंबर पे कॉल करोगे, वो तो बंदा फोन को बंद करने वाला है क्योंकि उसका काम हो चुका है, उसका कोई एडमिट नहीं था, उसने कोई आपके पास पैसे नहीं थे भेजे थे, ना आपको ओरिजिनल मैसेज उसने सेंड किया था। जो मैसेज उसने सेंड किया था वो तो एक फेक मैसेज था। अब गलती तो आपकी ये है कि आप उस मैसेज पे विश्वास कर लिया, आप तो गदगद हो चुके थे कि यार पैसे तो हमें प्राप्त हो चुके हैं, जबकि ओरिजिनलिटी में आपको पैसे रिसीव हुए ही नहीं है। दोस्तों ध्यान रखिएगा, बहुत ही बड़ा scam चल रहा है इस तरीके से। आपको एक मैसेज प्राप्त होगा जिसमें आपको पैसे रिसीव होने की बात कही जाएगी। अगर आपको ऐसा मैसेज प्राप्त होता है तो सबसे पहले आप अकाउंट खोलिए, अपना ओपन कीजिए, phone pay ओपन कीजिए या जो भी आप चलाते हैं उसको ओपन कीजिए और चेक कीजिए कि वास्तव में रियलिटी में पैसे आए हैं या नहीं आए हैं। आप उस मैसेज पे विश्वास मत कीजिए। आप जब उस खाते को चेक करोगे, अपने अकाउंट को चेक कर लोगे तो तुरंत कंफर्म हो जाएगा कि यार हाँ पैसे तो अपने रिसीव नहीं हुए, ये मैसेज आया तो ये तो फेक हो सकता है। उसके बाद में आप निर्णय लीजिए कि पैसा भेजना है या नहीं भेजना है। एक मैसेज पे विश्वास करके आपको कोई OTP नहीं आएगा, आपको कोई लिंक नहीं प्रोवाइड करवाएगा। बिना लिंक पे क्लिक किए, बिना किसी OTP के द्वारा ही आपके साथ ये फ्रॉड हो सकता है। और हम खुद करवा रहे हैं क्योंकि हमें विश्वास नहीं किया, हमने हमने तो ये सा सोच लिया कि पैसे तो आ चुके हैं, हमने देखा ही नहीं अकाउंट तो पैसे आए कि नहीं आए। दोस्तों जब भी किसी दोस्त के साथ फिर भी ऐसा हो जाता है तो तुरंत 1930 पे शिकायत कीजिएगा, उसको पूरी डिटेल्स फिल करवाइएगा, या cyber crime dot government dot in की जो वेबसाइट है उस पे आप ऑनलाइन शिकायत कीजिएगा। जब भी किसी के साथ फ्रॉड हो जाता है पैसों का, पैसे कट जाते हैं, पैसे आपने भेज दिए किसी गलती से, कैसे भी पैसे भेज दिए, तो तुरंत आप 1930 पे अगर शिकायत करते हैं दोस्तों तो 90% चांस रहता है कि आपका पैसा रिकवर हो सकता है, होल्ड हो सकता है, अगले के अकाउंट को होल्ड कर दिया जा सकता है। तो हमेशा सावधान रहें, इस तरीके से कोई मैसेज आपको प्राप्त हो तो उस पर विश्वास नहीं करें। सबसे पहले आप अपना अकाउंट ओपन करके चेक करें, और कभी-कभी वास्तव में किसी के पैसे आ जाते हैं तो वो एक अलग बात है, वो हम अकाउंट चेक करेंगे तभी तो हमें पता चलेगा ना। बाकी 90% ये फेक मैसेज होते हैं, हम बिना अकाउंट चेक किए अगले पे विश्वास कर लेते हैं, अगले की बातों में आ जाते हैं और पेमेंट उसको भेज देते हैं। सावधान रहिएगा, सतर्क।